नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका terrace garden चैनल पर। तो दोस्तों, आज हम बातें करेंगे Bougainvillea के प्लांट के बारे में। तो Bougainvillea का प्लांट एक परमानेंट बहुत ही हार्डी प्लांट होता है और इसमें कई कलर आते हैं। तो दो तीन कलर हमारे पास भी हैं, तो आप देख सकते हैं इसमें कितने सुंदर ये बंच आए हुए हैं। तो ये पिंक कलर है और इसमें आता है आ, येलो कलर, शायद ये क्रीमिश कलर है और बहुत सुंदर प्लांट होता है। और एक और कलर है तो उसमें थोड़ा सा दूसरे तरह का पिंक कलर है और उसमें ना बिखरे बिखरे से इस तरह के फ्लावर आए हुए हैं। फ्लावर क्या ये एक तरह से पत्तियां ही हैं। फ्लावर तो इसमें ये हैं जो ये वाइट वाइट छोटे छोटे आए हुए हैं और खिले हुए आप देख सकते हैं कितने सुंदर लग रहे हैं कि। और इसमें ना ढेरों वैरायटी आती हैं। किसी में तो क्या होता है कि ऊपर की तरफ बंच बनता है और किसी में ऊपर से लेके और पीछे तक इसमें इस तरह के फ्लावर आते हैं और बहुत सुंदर परमानेंट प्लांट होता है। और दोस्तों, इस प्लांट को आप ज़मीन में भी ग्रो कर सकते हैं और पॉट में भी इसको ग्रो कर सकते हैं। और अब तो इसकी डॉफ वैरायटी भी आने लगी है और बहुत सुंदर परमानेंट प्लांट होता है। तो दोस्तों, अगर ज़मीन में हम इसको ग्रो करते हैं तो फिर ये काफ़ी बड़े साइज की वाइन बन जाती है और गेट के बाहर लगाने के लिए ये बहुत ही बढ़िया प्लांट होता है और परमानेंट प्लांट होता है। कि जैसे कि इसको गेट के बाहर लगा दिया दीवार के सहारे, या फिर आप इसको दीवार के अंदर जैसे गेट के अंदर भी लगा सकते हैं और फिर इसको दीवार पे रेलिंग के ऊपर चढ़ा दिया तो फिर ये दीवार को पूरा ही कवर कर लेती है और लगी हुई बहुत सुंदर लगती है। और फ्लावर तो आप देख ही रहे हैं इसमें कितने सुंदर सुंदर आते हैं। तो दोस्तों, अगर पॉट में लगाएं तो पॉट में लगाने के लिए इसको वेल ड्रेन सॉइल में लगाना चाहिए। तो दोस्तों, ये ना ऐसी वाइन है कि इसकी जितनी हम कम देखभाल करते हैं उतना ज़्यादा बढ़िया ये फ्लावर करती है। तो क्या होता है कई बार कि इस प्लांट में या वाइन में फ्लावर नहीं आते हैं, तो इसका कारण ये होता है कि हम इसमें ज़्यादा पानी डाल देते हैं। अगर आपके भी Bougainvillea के प्लांट में फ्लावर नहीं आ रहे हैं तो आप भी इसमें पानी कम कर दें। तो पानी कम करने से देखना आपके भी प्लांट में फ्लावर आने शुरू हो जाएंगे। और बहुत ही हार्डी प्लांट होता है और कटिंग से आसानी से ही ग्रो हो जाता है। तो दोस्तों, ये प्लांट हमारा कटिंग से लगा हुआ है, आप देख सकते हैं यहाँ से ये कटिंग लगाई हुई है और बाकी इसमें ऊपर की तरफ ये सुंदर सुंदर बंच आ रहे हैं।
और कई कलर के इसमें बंच आते हैं और ये प्लांट फुल सनलाइट में आसानी से चल जाता है, गर्मी हो या सर्दी हो, और ये प्लांट चलता ही रहता है। थोड़ा सा विंटर सीजन में इसमें फ्लावर कम आते हैं, लेकिन समर सीजन में इसमें फ्लावर भर भर के आते हैं। और दोस्तों, Bougainvillea का प्लांट बहुत ही हार्डी प्लांट होता है। तो आपने देखा होगा कि Bougainvillea का प्लांट रोड के किनारे या रोड के डिवाइडर पे लगा हुआ होता है और वहाँ फ्लावर भी बहुत सुंदर सुंदर आ रहे होते हैं। तो डिवाइडर के ऊपर इनमें कौन पानी डालता है? कोई भी नहीं, ये सिर्फ बरसात के पानी के सहारे ही चलते हैं और फ्लावर भी इनमें बहुत ही सुंदर सुंदर आते हैं। मतलब बहुत हार्डी प्लांट होता है, बिल्कुल इसको देखभाल की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो अगर आप जैसे टेरेस के ऊपर भी गमले में इस प्लांट को लगा रहे हैं तो इसमें चार से पाँच दिन में भी एक बार अगर आप थोड़ा सा पानी डाल देंगे तो भी ये प्लांट हमारा चलता रहेगा। और दोस्तों, इस प्लांट को किसी भी तरह के फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं होती है और ना ही इस प्लांट में अभी तक हमने किसी भी तरह के जैसे पेस्ट का अटैक नहीं देखा है और बहुत ही हार्डी प्लांट होता है और कटाई छटाई अगर हम इस प्लांट की करते रहते हैं तो ये प्लांट हमारा एक बहुत ही सुंदर लुक देता है। और दोस्तों, इस प्लांट को आप जैसे ज़मीन में लगाएं या पॉट में लगाएं तो हर जगह ही ये प्लांट आसानी से चल जाता है। बहुत ही हार्डी प्लांट होता है और अगर आप इस प्लांट को गमले में लगाते हैं तो 12 इंच से बड़े गमले में ही लगाएं, क्योंकि जैसे कि बताया है परमानेंट प्लांट होता है। एक बार लगाने के बाद में कई सालों तक हमारे गार्डन में बना ही रहता है। तो दोस्तों, अगर अभी तक आपने Bougainvillea के प्लांट को नहीं लगाया है तो आप कहीं से भी इसकी दो से तीन कटिंग ले आएँ और उसको सैंडी सॉइल में ग्रो कर दें तो आसानी से ही इसकी कटिंग चल जाएगी। और ये मौसम जो है कटिंग लगाने के लिए बहुत ही बढ़िया चल रहा है, क्योंकि इस समय ना तो ज़्यादा गर्मियाँ पड़ रही हैं और ना ही ठंड शुरू हुई है। तो इस मौसम में कटिंग लगा के छाया में रख दें तो इसकी कटिंग 10 से 15 दिन में ही निकल आएगी, मतलब चल पड़ेगी और बहुत ही बढ़िया सुंदर परमानेंट प्लांट होता है। और दोस्तों, अगर इसके आप प्लांट नर्सरी से लाते हैं तो 30 से 40 रुपए में इसका प्लांट नर्सरी के ऊपर आसानी से मिल जाता है। तो इसका प्लांट एक बार लाने की ज़रूरत है, फिर तो आप कटिंग से ढेरों प्लांट बना सकते हैं। और इसके अगर तीन से चार कलर आप अपने गार्डन में लगा लेते हैं, फिर तो बिल्कुल हमारे गार्डन में फूलों की बहार आ जाती है। तो इस वाले प्लांट में हमारे में एक क्रीमिश कलर के फ्लावर आते हैं। तो अब अभी यानी इसमें ये शुरुआत हुई है फूल आने की और छोटा सा ही प्लांट है, ये डॉफ वेराइटी का प्लांट है और बहुत ही बढ़िया तरह से चल रहा है ये वाला प्लांट भी। और एक और है हमारे पास, उसमें भी बहुत सुंदर सुंदर प्लांट आते हैं Bougainvillea के। तो दोस्तों, अगर अभी तक आपने Bougainvillea के प्लांट को नहीं लगाया है तो अभी भी आप इसको नर्सरी से ला के लगा सकते हैं या फिर कटिंग से भी लगा सकते हैं। बहुत ही सुंदर परमानेंट प्लांट होता है। एक बार लगाने के बाद में कई सालों तक हमारे गार्डन में बना ही रहता है। तो अभी के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं। नमस्ते जी, धन्यवाद।